नमस्कार सभी को, स्वागत है आपका it's neha Educator channel में। तो यह है Rajasthan GK की स्पेशल सीरीज। तो इसमें हम रिवीजन कर रहे हैं राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के अब तक के जितने भी प्रश्न Rajasthan GK के आ चुके हैं। तो इससे पहले के जितने भी वीडियोस हैं वो आप देख सकते हैं। पीडीएफ आपको Telegram चैनल पर मिल जाएगा। आज के पेपर में जो आपके क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहे हैं, ये जेएन का पेपर है 2016 का, कोड यहाँ पर इसका 9 रहा है। किस इतिहासकार ने चौहानों का जो है ब्राह्मण वंश से उत्पन्न होना माना है? तो कौन से इतिहासकार रहे हैं? तो वो रहे हैं डॉक्टर भंडारकर। इसमें फर्स्ट जो क्वेश्चन रहा है वो डिलीट हो चुका है। कवि वृक्ष की उपाधि किस राजा को दी गई थी? तो मुंज को दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका डिलीट हो रखा है। चल फिर शाह की दरगाह राजस्थान में कहाँ स्थित है? तो ये चित्तौड़गढ़ में स्थित है। ये बहुत अच्छा प्रश्न है, इसको आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। घूंघट गुगड़ी बांद्रा इमली क्या है? ये 2 से 3 बार आया हुआ प्रश्न है। तो ये तारागढ़ अजमेर की प्राचीन प्राचीर की विशाल बुर्जों के ये नाम है। चरणदासी संप्रदाय की प्रधान पीठ जो है कहाँ पर है? तो ये दिल्ली में स्थित है। नागौर का बू गांव किस लिए प्रसिद्ध हुआ करता था? तो ये मिट्टी के खिलौनों के लिए जो है प्रसिद्ध हुआ करता था। तो आपका ये बू गांव, तो इसमें सेकंड, सेकंड ऑप्शन जो है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। जानते कि इतना बड़ा मुद्रित ग्रंथ भारत की ही क्या जगत की किसी भाषा में है या नहीं? उपयुक्त कथन जो है किस ग्रंथ के बारे में कहा गया? तो ये है आपका राग कल्पद्रुम, तो इसके बारे में ये कहा गया है। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोत होकर सरी आभूषण जो है कहाँ पहना जाता है? तो ये पहने जाते हैं आपके गले में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुचामणी ख्याल से संबंधित कौन सा कथन जो है सही नहीं है? तो इसमें जो कलाकारों के नाम दिए गए हैं वो कि गलत है। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर होगा वो आपका थर्ड ऑप्शन होगा। और इस खेल के जो है प्रवर्तक कौन रहे हैं? लच्छी राम। और इसके जो प्रसिद्ध कलाकार का नाम भी आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, उगम राज। और ये जो ख्याल है वो आपका किसके तरह है? ओपेरा जैसा ये ख्याल है, ख्याल है। त्रिपुरा सुंदरी माता का जो है मंदिर राजस्थान में कहाँ स्थित है? तो त्रिपुरा सुंदरी का जो है मंदिर बांसवाड़ा में स्थित है। फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर है।
विद्यार्थी यूथ लीग जो है उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में स्थापना भारत में किसने की थी? तो किसके द्वारा की गई थी ये? तो टीकाराम पालीवाल द्वारा जो है की गई थी। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर है। डावी और जीवनी सामंतों की श्रेणी राजस्थान में कहाँ प्रचलित थी? जैसलमेर में। कौन सा कूट जो है सुमेलित नहीं है? प्रजामंडल के नाम दिए गए हैं, संस्थापक के नाम दिए गए हैं। तो यहाँ पर अगर आप, आप देखेंगे तो बूंदी का जो संस्थापक दिए गए हैं जो कि गलत है, यहाँ पर आना चाहिए था श्री कांतिलाल, श्री कांतिलाल यहाँ पर आना चाहिए था। तो इसलिए आपका जो फोर्थ ऑप्शन है वो यहाँ पर सुमेलित नहीं है, बाकी जो दिए गए हैं वो आपके सुमेलित है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन में जो दे रखा है, मतलब फोर्थ ऑप्शन में जो डी है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन यहाँ पर है। राजस्थान एकीकरण में भरतपुर, धौलपुर रियासतों पर जनता की राय जानने के लिए एक कमेटी का गठन किया गया था। उस कमेटी में कौन जो है सम्मिलित नहीं था? तो एम एस जैन जो है सम्मिलित नहीं थे। शार्दुल राजस्थान रिसर्च इंस्टीट्यूट की स्थापना किसने की? दशरथ शर्मा ने की थी। राजस्थान में सुमेलित नहीं है, राज्य दिए गए हैं, पॉलिटिकल एजेंट जो दिए गए हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे इनमें जो है तीनों मिले हुए हैं, उदयपुर के सी एल शावर्स, कोटा के जो है मेजर बटन, भरतपुर के मेजर निक्सन। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो जयपुर दिए गए हैं, जयपुर के जो है कर्नल ईडन यहाँ पर होने चाहिए, जो कि यहाँ पर गलत जो है गलत दिया गया है। और एक आपको वो भी पता होना चाहिए कि एजेंट टू गवर्नर जनरल जो अठारह सत्तावन की क्रांति में कौन थे, इसको भी ले लेकर के जो है आपके प्रश्न जो आता है पैट्रिक लॉरेंस थे। भगत आंदोलन किस क्षेत्र से कि, किस क्षेत्र में जो है शुरू हुआ? तो ये डूंगरपुर बांसवाड़ा में जो है शुरू हुआ था भगत आंदोलन। झालरापाटन की नवलखा दुर्ग की नींव किसने रखी? पृथ्वी सिंह ने रखी थी, सेकंड ऑप्शन। राजस्थान राज्य की आकृति है विषमकोणीय। राजस्थान का अक्षांशीय विस्तार, आपको अक्षांशीय देशांतरीय विस्तार दोनों ही पता होने चाहिए। यहाँ पर जिसमें अक्षांशीय विस्तार को लेकर के एक न एक प्रश्न आते ही रहते हैं। तो इसमें जो इसका राइट आंसर हो जाएगा साढ़े सॉरी तेईस डिग्री तीन मिनट से तीस डिग्री बारह मिनट उत्तर, तो इसमें हो जाएगा आपका फर्स्ट ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अरावली की सर्वोच्च पर्वत चोटी निम्नांकित में से कौन सी है? तो इनके अकॉर्डिंग बताना है आपको। तो इसमें हो जाएगी आपकी शेर जो है इसमें ऊंची चोटी हो जाएगी।
नेक्स्ट है, राजस्थान के किस भौतिक विभाग में मुकुंदरा की पहाड़ियाँ जो है स्थित है? तो ये आपके स्थित है हाड़ौती के पठार में। थर्ड ऑप्शन इसका राइट आंसर है। ऊपर माल है तो ऊपर माल से भी काफ़ी प्रश्न जो है पूछे जाते हैं। आपने पहले अभी क्वेश्चंस किए हैं, उनमें कितनी बार ऊपर माल से रिलेटेड क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहे हैं, तो आपको हो जाएगा इसमें हाड़ौती का पठार का एक भाग है। नेक्स्ट है, थार मरुस्थल की स्थलाकृति किस राज्य के बालू का स्तूपों से पटी पड़ी है? तो ये होगी आपकी पैराबोलिक। राजस्थान भूक्षेत्र की लंबाई की दृष्टि से नदियां का सही आरोही क्रम क्या है? छोटे से बड़ा क्रम जो बढ़ते हुए क्रम में आपको बतानी है इसमें आरोही क्रम में। तो कांतली, चंबल, लूनी और फिर आ जाएगा आपका बनास। फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। पश्चिमी राजस्थान में अल्प वर्षा के लिए निम्नांकित में से कौन सा एक कारण जो है नहीं है? तो ग्रीष्म ग्रीष्मकाल के दौरान जो है उच्च वायुदाब बिल्कुल भी इसका कारण नहीं है। निम्नांकित में से कौन सी राजस्थान के सर्वाधिक क्षेत्र पर विस्तृत है? ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट होता है और ये आप ज़रूर ध्यान भी रखें। और सबसे ज़्यादा जो मिट्टी किस प्रकार की जो है राजस्थान में पाई जाती है वो एरिडिसोल्स और एंटीसोल्स। और एरिडिसोल्स मिट्टी जो आपके कहाँ पश्चिमी मरुस्थल जो आपके मरुस्थलीय क्षेत्र है वहाँ पर पाई जाती है। और माउंट आबू क्षेत्र में किस प्रकार की जो है प्राकृतिक वनस्पति पाई जाती है? तो ये पाई जाती है उपोष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन प्रकार की जो वनस्पति है इसमें पाई जाती है माउंट आबू क्षेत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में विधि द्वारा संरक्षित तथा विश्व धरोहर में शामिल अद्वितीय पक्षी संरक्षण स्थल है, तो वो कौन सा हो जाएगा आपका? केवलादेव घना पक्षी विहार भरतपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका डिलीट हो रखा है, एक क्वेश्चन और है, राजस्थान के सर्वाधिक क्षेत्र दो हज़ार तेरह चौदह में बोई जाने वाली फसलें हैं, तो इसमें आपका अनाज हो जाएगा। वर्ष 2012 की पशुगणना अनंतिम के अनुसार राजस्थान की कुल पशु संख्या उस समय कितनी थी? तो ये थी 577 लाख, 2012 के अकॉर्डिंग इसमें पूछा जा रहा है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी सिंचाई परियोजना राजस्थान, पंजाब, हरियाणा राज्यों की संयुक्त परियोजना है? तो वह है ब्यास परियोजना। तो इसमें जो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट है, इंदिरा गांधी नहर की चौधरी कुंभाराम लिफ्ट से राजस्थान में कौन से जिले जो है लाभान्वित हैं? तो हनुमानगढ़ और चूरू जो है लाभान्वित है इनसे, तो इसमें हो जाएगा आपका फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट आंसर।
राजस्थान का राष्ट्रीय राजमार्ग जो स्वर्णिम चतुर्भुज योजना तथा पूर्व पश्चिम कॉरिडोर दोनों का हिस्सा है, तो एन एच सेवेंटी सिक्स जो है हिस्सा है, तो इसमें हो जाएगा आपका फोर्थ ऑप्शन। एन एच पंद्रह आपका सबसे बड़ा जो है राष्ट्रीय राजमार्ग है राजस्थान में। नेक्स्ट है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में जो आपका दिया गया है, सुपर नेशनल हाईवे योजना में सम्मिलित राजस्थान के सड़क मार्ग का नाम कौन सा है इनमें? तो वो है आपका महाराजा अग्रसेन मार्ग। नेक्स्ट है, झामर कोटड़ा किस खनन के लिए प्रसिद्ध है? तो ये रॉक फॉस्फेट के लिए प्रसिद्ध है और बहुत ज़्यादा ये क्वेश्चन जो है पूछा जाता है, तो इसका हो जाएगा आपका third option right answer. Next question जो है आपका इस पेपर का लास्ट ये क्वेश्चन इसमें है, चालीस प्रश्न इसमें आए थे। राजस्थान का कौन सा जिला वर्तमान में जिप्सम का अधिकतम उत्पादन करता है? तो वो है आपका बीकानेर। तो ये हो जाएगा आपका जो बीकानेर है वो सबसे ज़्यादा उत्पादन करता है। तो ये थे आपके लगभग चालीस प्रश्न इस पेपर में थे। तो आपने जो भी इसमें स्कोर किया है इन चालीस प्रश्नों में से, तो आप ज़रूर शेयर करें। पहले के वीडियोस जो हैं आप देख सकते हैं और इसका पीडीएफ आपको Telegram चैनल पर मिल जाएगा और जो पूरी सीरीज है आप पैरेलल देख सकते हैं, उसका लिंक भी आपको आई बटन पर देखने को मिल रहा है। So thank you for watching. ऐसे ही आपकी जो सीरीज़ है वो चलती रहेगी, पूरा रिवीजन आपको इस चैनल के माध्यम से करवाया जा रहा है। So thank you for watching और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा।